बिहार के Begusarai में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। दरअसल एक GNM छात्रा के अपहरण का मामला अब प्रेम प्रसंग में बदलता दिख रहा है। 19 जुलाई को मटिहानी थाना क्षेत्र के एक सुधीर कुंवर नाम के इंसान ने अपनी बेटी कोमल कुमारी के अपहरण की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। उनका कहना था कि ऋषिकेश कुमार नाम के युवक ने हथियार के बल पर उनकी बेटी कोमल का उनके घर से अपहरण किया है। इस घटना के बाद पुलिस हरकत में आई और मीडिया में भी खबर आग की तरफ फैल गई, लेकिन अब कहानी ने एक नया मोड़ ले लिया है। कहानी में एक बड़ा ही दिलचस्प मोड़ आ गया है। दरअसल कोमल और ऋषिकेश के दो VIDEO सामने आए हैं। एक VIDEO में दोनों एक होटल के कमरे में दिख रहे हैं। इनमें कोमल कह रही है कि हम दोनों घूमने आए हैं, घर वालों को पता नहीं था, आगे से कुछ नहीं होना चाहिए, हम दोनों अपनी मर्जी से आए हैं। वहीं VIDEO सामने आने के बाद कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। सवाल ये उठ रहा है कि क्या घर वालों को इन दोनों के प्रेम-प्रसंग के बारे में पहले से जानकारी थी। बता दें कि बिहार के Begusarai में एक GNM छात्रा के अपहरण का मामला प्रेम-प्रसंग में बदल गया है। पूरा मामला 19 जुलाई का है, जहां पर मटिहानी थाना क्षेत्र के सुधीर कुंवर ने अपनी बेटी कोमल कुमारी के अपहरण की रिपोर्ट दर्ज कराई थी, पर ये पूरा मामला अपहरण का ना होकर प्रेम-प्रसंग में बदल गया है। इस घटना के बाद पुलिस हरकत में आई और दो VIDEO हम आपको दिखा रहे हैं। ये वही VIDEO है जो Social मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है। कोमल और ऋषिकेश के दो VIDEO सामने आए। कोमल और ऋषिकेश इन दोनों VIDEO में साथ-साथ सड़क पर भी दिखाई दे रहे हैं। दूसरे VIDEO में बता दें कि कोमल और ऋषिकेश सड़क पर हाथों में हाथ डालते हुए घूमते नजर आ रहे हैं। हालांकि पुलिस ने अभी तक कोमल को बरामद नहीं किया है और अपहरण का मामला इन पर दर्ज हो गया है। पुलिस का कहना है कि कोमल के मिलने और उसका बयान दर्ज होने के बाद ही पूरी सच्चाई सामने आएगी। तब तक ये कहना मुश्किल है कि कोमल का अपहरण हुआ था या वो अपनी मर्जी से ऋषिकेश के साथ गई है। बताया जा रहा है कि VIDEO Begusarai का ही है। फिलहाल VIDEO के आधार पर पुलिस मामले की जांच कर रही है, पर यह पूरा मामला ही उलट गया, जहां एक तरफ पिता अपने बेटी के अपहरण की रिपोर्ट दर्ज कराने आया था और जो VIDEO सामने आया है उसके बाद ये पूरा मामला प्रेम-प्रसंग में बदल गया है। आप इस पूरे मामले पर क्या राय रखते हैं, आप हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।